हेलो दोस्तों कैसे आप लोग आपका इशाहिल में बहुत-बहुत स्वागत हैं दोस्तों यह Omron का Thermometer है जो कि डिजटल है इसमें दो मोड होता है Centigrade और Forenheight तो Centigrade से Forenheight कैसे करते हैं और Forenheight से Temperature को जो है Centigrade में कैसे बदल दे हैं कभी-कभी by default जब यह आता है, तो centigrade रहता है, कभी-कभी by default जब यह आता है, तो Fahrenheit भी रहता है. अब हमें जो बुखार मापने की आदत है, वो जिस चीज में हम, जिस temperature पर हम मापना चाहते हैं, हमें उसमें करने के लिए इसको centigrade से Fahrenheit और Fahrenheit से centigrade करना पड़ता है. तो यह कैसे चेंज करते हैं, क्योंकि इसमें एक ही बटन दिया हुआ है, जो कि बहुत difficult हो जाता है. तो यहाँ पर मैं ट्रिक बताने वाला हूँ कि, Omron के इस thermometer में आप यह सारी चीजे कैसे चेंज करेंगी. अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा, तो नीचे रेट कलर में सब्सक्राइब बिटन दिया हुआ है, वहाँ पर क्लिक कर लिजिए और बैल लाइकिंग को दबा लिजिए, ताकि आपको इस तरह की और भी लेटेस्ट वीडियो देखने को मिलते हैं, हमेशा सबसे पहले, चलिए दोस्तों आप वीडियो स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले मैं आपको इस थर्मामेटर को दिखा दू, साड़े तीन सौ रुपे का लिया था मैंने, और ये इसके उपर एक कबर आता है, इसके हर थर्मामेटर में ये कबर आता है, जो कि इससे डेमेज से बचाता है, अमरोन एक बहुती बड़ी मल्टिनेशनल कमपनी है, जो की हेल्थ केयर डिवाइसे बनाती है, तो ये मैं दिखा दे रहा हूँ, अगर आपको ये लेना है, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ से पर्चेश कर सकते हैं, ये रोप की कमपनी है, यहाँ पर सेल लगता है, जो की घड़ी वाला जो सेल आता है, वो हम यहाँ पर लगाते हैं, लेकिन मैंन मुद्धा ये है, कि यहाँ पर एकी बटन दिया हुआ है, इसी से ओन होता है, और इसी से centigrade से Fahrenheit चेंज होगा, और Fahrenheit से centigrade चेंज होगा, तो अब ये निर्भण करता है, कि इसके अंदर पहले से क्या fit है, तो सबसे पहले हम एक बार इसको दबा के और छोड़ देंगे तो यह on हो गया यहाँ पर जो temperature दिया है पहले से centigrade दे रखा है या हमारी गलती से यह centigrade हो गया है अब हमें इसे foreign height में change करना है तो कैसे change करेंगे यह काफी difficult हो जाता है नए जो device user है उनके लिए यानि नया पहली ब dvivala मामला हो जाता है तो इसको क्या करेंगे सीदा एक बार दबा देंगे और यह बंद हो गया अब हम क्या करेंगे जब हम इसको पहली बार दबाएंगे तो दबाके रखना है और इतनी तियr नहीं दबा ना है किसका यह button उन श्थासँ अन्दर घुष जाए या खराब हो जाए तो हलके हाथ तो इसे जैसे स्टार्ट करते हैं हमें उसे छोड़ना नहीं है यह मैंने यहाँ पे होल्ड करके रखना है मैंने होल्ड करके रखना है ये सिवांसे ये संटीग्रेट आये ये मैंने इसको छोड़ दिया यानि अब इसके अंदर जो change हो गया वो foreign height में हो गया अब इसको हम on कर लेते हैं तो ये देखिए ये foreign height में temperature को detect करेगा अब ये foreign height में हो गया इंडिया में अधिकतर जो भुखार नापा जाता है foreign height में नापा जाता है तो ये बच्चों की गलती से या कभी हमारी गलती से ये चेंज हो जाता है तो इसको सही करने में पापड़ बेलने पड़ जाते हैं तो यहाँ पर मैं इसको दिखाता हूँ दुबारा से इसको कैसे centigrade में इसको बंद कर देंगे अगली को उठाना नहीं है अगर गलती से कभी ऐसे वाला आ जाए तो आपको दुबारा से प्रिक्रिया अपना नहीं है जब तक आपका सही न हो जाए आपको दुबारा से ऐसे करते रहना है यह होल्ड करके रखा है मैंने फॉरेनाइट हो गया सेंटीग्रेट हो गया जैसे ही जो चीज़े आपको सेलेक्ट करनी है उसी पर छोड़ दीजे अब यह सेंटीग्रेट में दिखाएगा यह थर्ममीटर काफी अच्छा है बाजार में जो थर्ममीटर मिलते हैं वो कुस दिनों में घराब हो जाते हैं इसका जो एक बर सेल लग जाता है तो तीन से चार सालों तक आरहमस चलता है इससे पहले भी मेरे पास यही थर्ममीटर था अब इसको मैं फिर चेंज करता हूँ इसको बंद कर दिया ओन किया होल्ड करके रखा दबा के रखा और यहां पर जैसे ही फोरेनाइट दिखाई देगा मैं छोड़ दूँगा मैंने छोड़ दिया इसको अब यह चेंज हो गया अब देखिए यह आपके सामने ही है बहुत अच्छी क्वालिटी का थर्ममीटर होता है और मैंने बताया कि मल्टिनेशनल कम्पनी बहुत भड़ी कम्पनी है जो की यही डिवाइस बनाती है यह Omron वो बैटरी वाली नहीं है यह Omron मैडिकल वाली है मैंने डिस्रिप्शन में लिंक दे रखा है अगर आप इसे चाहते हैं पर्शिश करना तो आसानी से वहां से पर्शिश कर सकते है थैंकि दोस्तों मिलते हैं अगरी बार एक और लेटेस वीडियो में वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें